हाई अब्रिवेंट देसे जना में वेलकम टीपेजी जॉपसने अड्मिशन सो आजका हमारा फूर्थ लेक्चर होगा अंड्रसर्च मेत्रोलोजी फो यह अपकमिंग डॉक्टर भीम रॉम्बेट का युनिवर्सिटी पीज एंट्रेंस एग्जामिनेशन सो आज के इस लेक् इस लिए आपकी प्रिपरेशन के लिए हमने इन सारे युनिट्स पर आपके लिए वीडियो लेक्चर्स नोट्स मॉक्टेस और प्रैक्टिस संब्सक्राइब डिजाइन कर रहा है सो याद रखेगा बहुत इंपोर्टेंट कंटेन है हमारे इसी कंटेन से आपको गारेंटे जैती हूँ कि एकजाम में क्वेशन पूछे जा सकते हैं सो हमारे इस कंटेन को प्चेस करने के लिए स्क्रीन पर आपको नंबर नज़र आ है उस पर आपको हमें WhatsApp के थुरू ही कॉंटाइक करना है नॉर्मल काल उस नंबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे app के थुरू भी study material को एक्सेस कर सकते हो और app को एक्सेस करने की link हमने comment section और description box में भी provide कर रहा है जिसने कि आप one click में ही सारे study material को एक्सेस कर पाते हों जिससे कि आपके डॉक्टर भी रॉंबेट का उनिवर्सिटी में PhD entrance examination आपके दो पार्ट में कंड़क करवाया जाता है paper one and paper two तो याद रखेगा आपके entrance examination में आपको paper one and paper two का दिया जाता है paper one आपका 10 units में divided होता है paper two आपका subject specific होता है so paper one में आपके 10 units होते हैं वो कुछ से इस तरीके से होते हैं जैसे आपको teaching aptitude research methodology communication ICT इन सारे topics पर इन सारे units पर आपको हर एक एक unit से 55 questions compulsory exam में पूचे ही जाते हैं तो याद रखेगा इन सारे units पर हमने आपके लिए एक course तयार कर रखा है जिसमें हम आपको वीडियो लेक्चर्स नोट्स प्रैक्टिस mcqs pdf प्रोवाइट करते हैं जिसकी help से आप आपके पीज़ेंट्रेंस examination को easily crack कर पाते हो तो याद रखेगा बहुत prestigious university है अगर आप preparation start करते हो हमारे इस contents तो आप easily आपके पीज़ेंट्रेंस examination को crack कर पाते हो तो कई स्टुडेंस ने हमारे इस course के तुरू ही अपने पीज़ेंट्रेंस examination को crack कर पाया है कई स्टुडेंस का में feedback आता है अगर आप हमारे जोइन करते हो तो हम आपको इनका feedback भी दिखाएंगे हमारे इस course को purchase करने के लिए स्क्रीन पर आपको नमबर नज़र आ रहा है इस पर हमें WhatsApp कि तुरू ही आपको करना है नॉर्मल को इस नमबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे आप कि तुरू भी study material को access कर सकते हो आपको access करने के link हमने comment section as well as description box में provide कर रहा है जिससे कि आपको one clip में ही सारा study material access करने मिल जाता है आपको आपको download करने के लिए कोई option नहीं आता है जिससे कि आपका time बच जाता है so hurry up grab this opportunity and let's begin with the mcqs question that research is defined as research used to investigate a problem which is not clearly defined इस question में में find out करना है ऐसे कौन से research होती है जो किसी भी problem को examine और understand करने में help करती है जो के well defined नहीं होती है so what research होती है exploratory research अब exploratory research होती क्या है हम यह एक example के तुरू समझते है मान लो एक company है जो maggie sell करती है अब इस company ने यह देखा कि maggie के sales में कुछ months में profit में decrease हुआ है तो यह मान लो यह profit हो आपका and यह हो गया month अब company ने यह देखा कि यह कुछ month में maggie के sales में profit हुआ है लेकिन suddenly profit में decrease होने लगा और फिर से profit increase होने लगा यह जो particular month है इस particular month में maggie के sales में decrease हुई means profit नहीं हुआ उस particular month में so researcher इस study को इस problem को solve करने के लिए exploratory research की help लेगा कि इस particular month में maggie के sales में क्यों decrease हुई क्या factors हो सकते जैसे quality, storage, manufacturing यह सारे factors हो सकते हैं कि maggie के sales को इस सारे factors ने profit में decrease किया होगा so इस type की problem को जो कि well defined नहीं होती है उस type की problem को understand करने में examine करने में research और exploratory research का help लेकर उस problem को understand करेंगे और examine करेंगे then यहाँ पर आपको option B given है applied research applied research क्या होती है जिसमें आप कोई specific और practical problem को solve करते हो इसमें आप कोई problem को understand ने करते हो एक्जामीन ने करते हो that's why आपको option B incorrect हो जाएगा then option C historical historical research क्या होती है जिसे name में meaning है history history में हम क्या पढ़ते है जिसे past events के बारे में हम study करते है so वैसे ही historical research में हम past events के बारे में study करते है जैसे Indian history और world history so historical research में भी हम किसी भी problem को examine ने करते है understand करने की कोशिश नहीं करते है that's why आपको option C भी incorrect हो जाएगा then here this is the definition of exploratory research so here option A is the right answer the major emphasis in exploratory research is on इस question में find out करना है कि exploratory research किस चीज़ पर ज्यादा focus करता है और emphasis means priority, focus, okay यह exploratory research किस चीज़ को ज्यादा importance देता है यह हमें find out करना है अब हम पहले options देखेंगे पहले हम option C देखेंगे determining cause and effect relationships so cause and effect relationships को आप experimental research में determine करते है not in exploratory research so experimental research में आप cause and effect relationship find out करते है between the variables जो कि होते है independent variable and dependent variable आप independent variable का क्या effect हो रहा है dependent variable पर यह आप experimental research में find out करते हो और इस experimental research की बारे में हमने previous lecture में सारी detail में आपको experimental research की बारे में बताया है आपको वीडियो देख सकते हो so experimental research में हम independent and dependent variable के बीच का cause and effect relationship find out करते है not in exploratory research that's why आपका option C incorrect हो जाएगा then option B solving a specific problem किसी भी specific problem को हम applied research में solve करते है not in exploratory research अगर आप कोई problem को solve कर रहे हो जो कि specific problem है that means वो problem पहले सही defined होगी well defined होगी वो problem तभी तो आप उस problem को solve करते हो applied research में but exploratory research में ऐसी problem जो well defined नहीं होती आप पहले सको examine करते हो understand करने की कोशेश करते हो but applied research में ऐसी problem जो well defined होती है आप उसका solution find out करते है आप उसको solve करते हो so यहाँ पर आपका option B incorrect हो जाएगा then option A getting new insights about a problem so yes यहाँ पर आपका option ने correct हो जाएगा this is related with exploratory research exploratory research में आप किसी भी problem को understand करते हो उसको और deep में जाने की कोशेश करते हो उसको examine करते हो अब मान लो आपके पास एक problem है जो के हमारे पास एक problem थी COVID-19 virus यह virus एक problem था जब यह virus नहीं आया था so research ने पहले इस problem को examine करा अब कैसे examine करा होगा research ने इस problem को इसे behave करें थी उनमें कौन-कौन से symptoms पाए गए so यह सारे इंटर्वीज के थूँ वो research ने इसे data लेंगे उस problem को examine करेंगे understand करने की कोशिश करेंगे जो कि well defined नहीं होती है अब जबी भी हमारे पास कोई problem आती है पहले आप उस problem को पहले understand करोंगे examine करोंगे पहले उसको जानोगे कि वो problem है क्या तभी उसके आगेंस कुछ action ले पाओगे अगर आपने understand कर लिया problem तो उसके आगेंस आप कुछ new knowledge लेते हो पर उस knowledge का अप्लाइट करके आप applied research में उस problem को solve करते हो अब कोई भी problem है तो आप उसको पहले examine करोंगे understand करोंगे तो यह आप exploratory research में करते हो और exploratory research इसी चीज़ पर focus करते है that's why here correct option is option A getting new insights about a problem next question all the following are the part of an exploratory research strategy except इस question में भी find out करना है कि ऐसा कौन सो option है जिसमें हमें exploratory research का part और method given नहीं है तो अब हम options देखते है पहले हम option A देखेंगे interviewing and employee interviewing and employee means employee के साथ interview जैसे मान लो for example एक company है और उस company ने देखा कि आप उनके जो product sale हो रहे है उस product में कुछ decrease हो रहे है product ज़्यादा sale नहीं हो रहे profit में decrease हो रहे है तो उस company के manager क्या करेंगे अपने workers, laborers के साथ interview perform करकर यह जानेंगे कि यह problem हो क्यों रहे है उस problem को understand करने के कोशिश करेंगे कि जो product थे वो product proper sale क्यों नहीं हो रहा है यहाँ पर interviewing and employee यह this is the part of an exploratory research यहाँ पर आपको option नहीं correct हो जाएगा then option भी experts interview so experts interview again this is the part of an exploratory research this is the method of exploratory research exploratory research में आप किसी भी problem जो भी problem हो जो भी topic है आपका उसके against आप कोई experts से interviews ले सकते हो और उस problem को और deep में जान सकते हो जिसे मानलो heart disease है कोई so आप क्या करोगे heart disease के specialist से आप interview लोगे उसके expert से interviews लोगे आप यह देखो कि heart disease होती क्यों है कि blood level में कुछ कमी आजाती है कि blood pressure कैसा होना चाहिए cholesterol level कैसा होना चाहिए कि कैसे maintain करें यह सारे so heart disease यह एक problem है उस problem के expert से अपने interview लिया और उस interviews के थुरू आपने उस problem को understand करा और examine करा so यहाँ पर expert interview this is the part of an exploratory research so यहाँ आपको option B भी correct हो जाएगा then option C interviewers with those involved the problem so यहाँ पर option C में हमें यह बता है कि आप उनसे interview लोगे जो खुद प्रॉब्लम में involved है so this is again this is the part of an exploratory research अब जैसे मान लो कोई disease है अब हम यही disease ले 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 कोविट okay covid disease है अब कोई person है जो covid disease में involved है और आपको covid disease के बारे में कुछ पता ही नहीं यह पहले so आप क्या करोगे उस person से interview लोगे कि आपकी body उस time पर कैसे behave कर रहे थी आपको कौन-कौन से symptoms हुए थे उस time पर जब आपको covid disease हुई थी आपको क्या हो रहा था आपको क्या fever था sneezing हो रहा था coughing हो रहा था आप यह सारे चीज़े उस person से पुछोगे जो खुद उस problem में involved था so आप जो ऐसा person जो उस खुद problem में involved है उससे भी आप interview लोगे और उस problem को understand करने के कोशिश करोगे so again here option C is also part of an exploratory research then यह आपको option G given है experiments experiments this is not the part of or this is not the method of an exploratory research because experimental research में और experiments में आप experiment जब perform करते हो कि जब आपको कोई चीज़ पर test करना होता है आप exploratory research में कोई चीज़ को test ने करते हो आप बलके उस चीज़ को जानने की कोशिश करते हो आप उस चीज़ को understand करने की कोशिश करते हो that's why आपको option D incorrect हो जाएगा option D this is not the part or not the method of an exploratory research और हमें भी इस question में यही पुचा गया है that's why आप आपका correct option हो जाएगा option D experiments next Indigo Airlines has experienced a continuing an unexplained decline in the number of tickets sold on its major routes from Mumbai to Delhi you have been asked to give a report on the problem and to outline alternative courses of action for the airline to check how would you start इस question में हमें एक example given है के एक Indigo Airline है जो Bombay से Delhi का road follow कर रही है इस Indigo Airline ने यह देखा कि उनके जो ticket sold हो रहे थे वो ticket sold होना decrease हो गया है means ticket sell हो रहे थे वो ticket sell नहीं हो रहे means ticket sell नहीं हो रहे means यहाँ पर profit decrease हो रहा है इस airline का अब यह problem आ गई इस problem को आप कैसे solve करोगे और उस problem को solve करने के लिए आप first step क्या follow कर रही है इस problem को solve करने के लिए अब उस problem को कैसे start करोगे means उस problem को first step क्या होगा हमें यह find out करना इस question में अब जैसा हमने first question solve किया था जिसमें हमने देखा था कि Maggie थी Maggie की sell में decrease हो रहा था particular month में उसी same type का यह भी question है अब जैसे आपर देख लो आप कि यह airline से उस airline अपने ticket के जो वो ticket sell sold हो रहे थे उस particular month में उस month में continuous decrease होने लगे यह particular month में जो ticket के sell थे उस sales नहीं हो रहा थे profit decrease हो रहा था इस airline को सो क्या वज़य हो सकती है यह problem क्यों हो रही है इस problem को पहले research understand करेंगे और इस problem को जो airlines के manager है वो understand करेंगे कि इस problem में क्या ऐसा हो गया इस problem यह जो problem है इस particular month में क्यों decrease हो रहा क्या हो सकता है कि ticket के phone increase हो गए होगे उनकी service अच्छी नहीं होगी इसे कुछ problems हो सकते है जिसके वज़े से इनके ticket sell नहीं हो रहे है remember अब यह problem है किसी भी problem को solve करने से पहले आप क्या करोगे उसको understand करने की कोशिश करोगे कि ऐसे कौन से वज़े हो सकती इसके वज़े से यह particular airline के ticket है वो sell नहीं हो रहे थे उनके ticket sell होने में जो profit हो रहा था वो decrease होने लगा जब भी आप किसी भी problem को solve करते हो in the first step you understand the problem you examine the problem आप examine करते हो उस problem को और जानने की कोशिश करते हो कि वो problem किस वज़े से हो रही है so remember in exploratory research exploratory research में हम किसी भी problem को understand करते है उस problem को examine करते है so here option C is the right answer then यह आपको option B given है applied research applied research में आप जो problem already होती है जो कि well defined होती है उस problem को आप solution find out करते हो ना कि उस problem को understand करने की कोशिश करते है that's why आपको option B incorrect हो जाएगा then option A descriptive research descriptive research क्या होती है descriptive research ऐसे research होती है जिसमें आप जो भी phenomena होता है उस phenomena को as it is described करते हो बलके इस descriptive research में आप कोई problem को examine नहीं करते हो, कोई problem को understand नहीं करते हो, बलके उस phenomena को as it is described करते हो, so that's why आपको option A भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option C exploratory research next, the objective of dash is the development of hypothesis rather than their testing इस question में find out करना है इसे कौन से research होती है जिसका aim और goal यह होता है कि कोई hypothesis को develop करे ना कि इस hypothesis को test करे आपके लिए hypothesis इस question में new word है आपको पता आने चीए hypothesis होता क्या है hypothesis एक tentative statement होता है और you can say temporary statement होता है tentative means temporary hypothesis एक temporary statement होता है जो researcher के assumptions और guesses पर based होता है जैसे हम कभी-कभी guess कर लेते हैं कि अगर ऐसा हम करते तो ऐसा हो सकता है उसी तरीके से hypothesis भी होता है कि अगर मैं ऐसा करूं तो ऐसा हो सकता है तो researcher कभी का बार अपने assumptions पर best hypothesis देते हैं, एक statement देते हो और उसी statement को अपने research में टेस्ट करते हैं अब मान लो यह आप पर researcher ने एक statement दिया कि COVID है, COVID के against यह जो vaccine है, यह vaccine COVID को cure कर सकती है research ने यह ने कहा कि यह vaccine लेने से आपको COVID नहीं होगा, यह vaccine से COVID cure होई जाएगा, ऐसा ने कहा है, हो सकता है कि यह vaccine लेने से आपका COVID cure हो सकता है तो यह hypothesis हो गया, अब हमें इस question में find out करना है कि कौन से research का aim होता है कि hypothesis develop करें ना कि उस hypothesis को test करें तो वो होती है आपकी exploratory research, exploratory research में आप hypothesis develop करते हो, उस hypothesis को आप test नहीं करते हो, बलके आप exploratory research में उस problem को तो understand करने की कोशिश करते हो, वो problem हो कैसे रही है, वो problem क्यों हुँ हुई है, उसको examine करने की कोशिश करते हो, आप को test नहीं करते हो, इसलिए hypothesis testing नहीं करते हो, आप exploratory research में बलके hypothesis develop करते हो that's why अपर आपका option A correct हो जाएगा then option B applied research applied research applied research में आप कोई problem को solved करते हो solution find out करते हो that means यह आप आप test करोगे सल्बूशन को find करोगे so applied research में आप hypothesis को test करते हो rather than hypothesis development that's why अपर आपका option B incorrect हो जाएगा then here correct option is option A exploratory research so remember this is very important exam में इस type के question आते है कि आप किस research में hypothesis develop करते हो और उस hypothesis को test नहीं करते हो so वो हो जाएगे आपकी exploratory research and for this question option is the right answer next the type of research conducted by marketers to gain an insight about a problem is इस question में मैं find out करना है इसी कौन सी type of research study होती है जिसमें जिसका ज्यादा तर use business man करते है अब business में कौन सी type की research ज्यादा use होती है वो होती है आपकी exploratory research study अब exploratory study क्या होती है अब मान लो कोई business है अब business में कभी कबर loss भी होता है जरूर नहीं है आपको बस profit मिले so loss भी होता है so जैसे loss हो रहा है means कोई product but not sell नहीं हो रहे produk ज्यादा जिसे यह जहीं आपको बिस्नेस करेआए उस आपको product ज्यादा सेल करना है आपको profit चाहिए so आपको profit नहीं आरा है means यहापर आपकी profit loss हो रहा है profit में अब यहापर आपके लिए प्रॉबलम हो जाती है business man के लिए हो जाती है अinsi बिश्नमें को अंडस्टेंड करते इस प्रॉब्еличम को एकसंपे प करने के लिए बिश्नमन एक्सपो्रेटरी स्टड़िस यूज करते हैं सपहर्टिस में धें और कि वह अरिया फ्रोड़ांद क्या आ रहे वजह समетрिय क्ぐस्ते हिरा नहीं हो चैनल grave कोई effect आ रहा है कौन साइसे factors है जो manufacturing में कोई effect आ रहा है कुछ problem आ रही है तो यह देखने के लिए businessman और researcher exploratory study का use करते हैं और एक्सलोरेटर स्टडी बिजनेस में जादा यूज करे जाती है यहाँ पर आपको option descriptive study descriptive study क्या होती है एक phenomenon होता है आपको उसको as it is described करना होता है आप descriptive research में आप किसी भी problem को understand नहीं करते हो नहीं examine करते हो that's why आपको option भी incorrect हो जाएगा then option C experimental study experimental study क्या होती है जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो between independent variable and dependent variable so आप experimental study में independent variable का क्या affect हो रहा है dependent variable पर आप यह दिखते हो ना के experimental study में आप किसी problem को examine करते हो नहीं understand करते हो so यह पर आपको option C भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option A exploratory study next question one of the quickest and most economical ways to discover hypothesis is through this question में find out करना है इसा कौन सा method होता है जो fastest होता है और cheapest होता है hypothesis को discover करने के लिए so अब हम options देखेंगे option A sample survey sample survey क्या होता है sample means आप लोगों को collect करते हो population में से कुछ लोगों को collect करते हो और वो आपका sample बन जाता है अब samples के तुरू आप response जानते हो लोगों का response क्या हो रहा है क्या होगा लोगों का response so sample में एक-एक लोगों के पास आप जाओगे उनसे उनका response लोगे so यह एक time taken process हो गया time taken process है यह फास्टेज नहीं है यह आपका option भी इनकरेक्ट हो जाएगा then option B the use of a panel so panel क्याता है जिसमें researcher four or five community और you can say experts के group को experts को invite करते हैं अब पहले आप कोई लोगों को invite करोगे फिर वो आएंगे फिर आप 4-5 लोगों का opinion जानोगे so यह भी time taken process ही हो गया so option B भी hypothesis को discover नहीं कर सकते बिकर्स यह cheapest or fastest method नहीं है then option C an experience survey so यह आपर survey word आ रहा है so remember जब भी survey word आता है that means it is time taken process because आप लोगों के उनका response जानते हो so response जानने में एक लोगों से सब लोगों का response अलग अलग होता है so अलग अलग लोगों से उनका response जानना so service के तुरू time लगता है so it is again time taken process that's why आपर आपको option C भी incorrect हो जाएगा then option D literature search literature search क्या होता है literature means journal articles papers में जो भी researcher ने research की होती है so वो पुराने information उस particular topic पर जो भी पुरानी research की गई होंगी सारी information present होती है आप उस information को refer करते हो और उस information के basis पर आप hypothesis discover करते है so literature search क्यूंकि यह आप खुद ही करते हो इसलिए fastest और you can say cheapest method होता है hypothesis को discover करने के लिए और develop करने के लिए that's why आपर आपका correct option हो जाएगा option D literature search next question which of the following research is conducted as the first step in determining appropriate action इस question में मैं find out करना है कि अगर आप किसी problem के against action लेते हो उस problem को solve करते हो फिर्ष टिप अब क्या perform करते हो remember अगर आपके पास एक कोई problem है मार आपके पास एक problem है उस problem को आपको solve करना है अब आपको पहले पता होना चाहिए न वह problem है क्या exactly उस problem को आपको पहले examine करना चाहिए आपको उस problem को understand करना चाहिए आपको पताना चाहिए वो क्या problem क्या हो रही है उस problem आई कैसे उस problem को आप बीप में पहले understand करोंगे अगर आपको problem समझ में आएगी एक बार तभी तो आप उसको solve कर पाओगे So, yes, वो research होती है आपकी exploratory research ena thorough계, inflammatory research में आप या करते हैं पहले problem को understand करते हो और या प्रॉबलमowned को examine करते हो अगर आप किसी problem को solve करते हो अगर किसी problem को कि हमें solve करना ये तो पहले आपको distaper साया होना चाहिए उस problem के बारे में कुछ information होना चाहिए आपको understanding होना चाहिए इस problem के बारे में तभी तो आप उस problem को solve कर पाओगे exploratory research में जैसे किसे भी problem को हमको solve करने से पहले इस problem को understand करना पड़ता है इस problem को examine करना पड़ता है इसी तरीके से exploratory research में हम कोई problem को understand करते है और examine करते है तो यह पर आपको option decorrect हो जाएगा तरी यह पर आपको option c given है applied research applied research में आप problem को solve करते हो पहले exploratory research में आप problem को examine कर लेते हो उस problem को understand कर लेते हो अब examine understand करने के पाद उस problem के अगेंस आप कुछ information gain करोंगे जो कि आप fundamental research में करते हो अब fundamental research में जो भी आपके पास information मिल जाती है आपको उस information को use करकर आप applied research में उस problem को solve करते हो so applied research में आप directly problem को solve करोगे जो भी अपने fundamental research में theory बनाएंगे उस theory उस concept को use करकर so यह पर applied research में आप problem को first step नहीं होता है क्यांकि फर्स्टेप में आपको problem को understand करना होता है that's why आपको option C incorrect हो जाएगा then option B historical research historical research में आप past events के बारे में study करते हैं जैसे history history जो आपका subject होता है so history में भी आप past events के बारे में study करते हो वैसे ही आपकी historical research है जो already events हो चुके होते हैं और study करते हो कि उसका application क्या हो सकता है present में इसलिए historical research perform करते हो बस historical research में आप कोई problem का examine नहीं करते हो और किसी problem को solve करने का यह first step नहीं होता है that's why option B here incorrect then option A experimental research experimental research में आप cause and effect relationship find out करते है between the variables की एक variables का दूसरे variable पर क्या effect हो रहा है again experimental research में आपको यह problem को नहीं solve करते हो नहीं इस problem को examine करते हो नहीं understand करते हो that's why आपर आपको option A b incorrect हो जाएगा so here correct option is option D exploratory research moving on to the next question which of the following is true about exploratory research इस question में find out करने के exploratory research के बारे में हमें कौन से option में सही information given है so now option A देखेंगे it is unstructured so yes यहाँ पर आपको option A correct हो जाएगा because exploratory research unstructured होती है exploratory research में हमें पता है exploratory research में किसी भी problem को understand करने के कोशिश करते हो और examine करते हो और particular area को explore करते है अगर आपको कोई चीज के बारे में understanding gain करने होती है तो आप कोई steps और कोई structure follow नहीं करते है बलकि आप zigzag manner में आप किसी भी तरीके से आप यह चाहोगे कि बस मुझे इस problem कहां से आई है बस इस problem के बारे में मुझे कुछ understanding हो जाए exploratory research unstructure होती है यहाँ पर आपको option be given है helps researcher in early stages of discovering the cause of a problem यहाँ पर आपके लिए early stages of word given है यही आपके लिए keyword है तो आप अगर एक्जा में भी ऐसे क्राइब कोशन सॉल्फ करते हैं तो आपको एकाद वर्ट देखकर है आपको गेस लग जाना जीए कि हाँ यह option correct होता है तो आपको ऐसे कुछ words याद रखने early stages जैसे हमने देखा था exploratory research हम starting में करते हैं अगर कोई problem है उस problem को पहले आप understand करोगे उस problem को examine करोगे है अगर उस problem है अगर कोई problem आपको समझ में आ गई तभी तो आप उसको solve कर पाओगे लिए उस problem को समझड़ होने चाहिए उस problem के बारे में तभी का उस problem को solve कर पाओगे Turning exploratory research होती है यह हमें help करती है early stages में जो भी problem है उसके अगेंज कुछ understanding गेंग करवाती है और कोई हम examine कर सकते इस problem को और देन उसके बाद हम इस problem को solve करते हैं आपका option B भी correct हो जागए it is also correct about exploratory research so here correct option is option C both A and B are the right options about exploratory research next the purpose of this research is to gain background information to define the terms to clarify the problems and to develop hypothesis the above statement is related to which among the following types of research इस कोशन में मैं find out करना है जो हमें यह statement given है यह statement किस research study से related है अब statement हमें क्या given है statement में हमें यह given है इसी कौन से research का purpose होता है जिसने हमें background information जो भी background उस particular problem की जो भी background information होंगी वो हमें मिलती है हम उस problem को define करते है उस problem को और clarify करते है और वो research में हम hypothesis भी develop करते हैं so वो research होती है है आपकी exploratory research exploratory research में मैं लोग प्रॉब्लम है उस problem का background information लेते हैं अब एक problem है जैसे हमारे पास बहुत बड़ी problem थी covid-19 virus अब यह covid-19 virus यह हमारे लिए प्रॉब्लम थी यह प्रॉब्लम जब न्यू आए थी तो researcher ने क्या कर रहोगा इसी problem के बारे में background information लिए यह किस टाइप का virus है यह कैसे human में affect करता है यह कहां से आया यह कहां से generate हुआ है यह कैसे एक से दूसरे person में move करता है यह virus तो यह सारी background information researcher ने इस प्रॉब्लम के अगेंस पहले गेंड करी होगी then इस problem को define करा होगा यह problem है क्या इस problem को clarify किया होगा कि यह problem कैसे आई क्या है यह problem किस वजह से इस problem को understand किया होगा examine किया होगा then exploratory research में researcher hypothesis भी develop करते है so research से यह भी कह सकते है कि इस virus को particular vaccine किल कर सकती है so ऐसे type के hypothesis भी develop कर सकते है so exploratory research में आपको यह points याद रखना है exploratory research में आप उस particular problem के बारे में background information गेंड करते हो उस problem को define करते हो उस problem को clarify करते हो और आप hypothesis भी develop करते हो then यापर आपका option A correct हो जाएगा exploratory study then option B given है descriptive study descriptive study में आप as it is कोई phenomena को describe करते हो यापर आप कोई background information नहीं इस problem को define करते हो नहीं clarify करते हो that's why आपर आपका option B incorrect हो जाएगा then option C experimental study experimental study में तो आप cause and effect relationship find out करते हो नहीं आप उस problem को clarify करते हो नहीं define करते हो that's why आपर आपका option C भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option A exploratory study so students I hope the concept of exploratory study is clear to everyone and thank you for watching this video see you tomorrow with another video